गुड इवनिंग हमारे क्लास ट्वेल्थ की प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का Vistas का चौथा चैप्टर चल रहा है TheEnemy. आज हम लोग इस चैप्टर की आपकी किताब के शुरुआत के दो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को देखेंगे। मीन्स आपके किताब के इस चैप्टर में चार लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिए हुए हैं, जिसमें से आज की क्लास में हम लोग शुरुआत के दो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को कवर करेंगे। बाकी बचे हुए दो अन्य लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की क्लास आपको पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगी। और अभी तक आपका प्रोज पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, पोएट्री वाला सेक्शन भी आपका कंप्लीट हो चुका है और Vistas में भी आपका तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। ये आपका चौथा चैप्टर चल रहा है और आज की क्लास चौथे चैप्टर की अंतिम क्लास है। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छोटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको क्लास ट्वेल्थ की नए सेशन की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें अब तक जितनी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छोटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स लाना, तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। जितनी भी आपको क्लासेस दी जा रही हैं आप हर एक क्लास को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और एक क्लास केवल यूट्यूब के बच्चों के लिए है और पेड क्लास में सभी चारों लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन कराए जा चुके हैं और उसका पीडीएफ दिया जा चुका है। तो इसलिए अगर पेड क्लास के बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं तो प्यारे बच्चे आप लोग अपने पेड क्लास के ग्रुप में जाइए, वहां पर आपको इसकी क्लास मिल जाएगी, क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप लोग वहां से देख करके पूरा कर लेंगे। और जो बच्चे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं, अगर आप पेड क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी प्यारे पूरा प्रोसेस की पेड क्लास में एडमिशन कैसे लें, फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्या-क्या चीजें उसमें आपको देखने को मिलेंगी, इसके बारे में विस्तार से क्लास के अंत में आपको बता दिया जाएगा। अब जल्दी से हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और क्लास ट्वेल्थ की हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। अब यार यहाँ पर देखिए आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन लिखा हुआ है और उसके नीचे इंस्ट्रक्शन में देखिए क्या लिखे हुए हैं, answer the following questions. Means हो जाएगा कि निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए in not more than eighty words each, और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर अस्सी से ज्यादा शब्दों में नहीं होना चाहिए। मीन्स भैया आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन अस्सी से कम शब्दों में होना चाहिए। अब आप कहोगे कि सर जी अस्सी से कम शब्द कितना शब्द का तब होना चाहिए, तो भैया अगर आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन साठ से पैंसठ शब्द में भी कंप्लीट हो जा रहा है तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, आप साठ से कम शब्द नहीं करेंगे, उससे ज्यादा ही शब्द होना चाहिए। और अगर आपका अस्सी से ज्यादा शब्द चला जा रहा है, मीन्स पचासी, नब्बे या सौ शब्द तक चला जा रहा है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, सौ से ज्यादा शब्द आप नहीं लिखोगे। तो प्यारे ये हो गया आपका Long answer type question का बाउंड्री लाइन क्या हो गया, 60 शब्द के ऊपर और 100 शब्द के नीचे ही आपको Long Answer Type Question को रखना है। अब भैया पहले प्रश्न पे आ जाते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न क्या दिए हुए हैं। पहला प्रश्न दिए हुए हैं, Who was Doctor Sadao, means doctor Sadao कौन थे। अब भैया इसका उत्तर हमने आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में बताए हुए थे। क्या बताए हुए थे डॉक्टर सदाऊ के बारे में कि डॉक्टर सदाऊ एक जापानी सर्जन और वैज्ञानिक थे ना, तो इसी से इसको हम यहाँ पर भी लिख देंगे। अगला प्रश्न इसमें देखिए क्या पूछे हुए हैं, how did he meet Hana, वे कैसे हाना से मिले, एंड मैरिड टू हर, और उससे शादी किए। तो भैया कैसे हाना से मिले हुए थे, प्रोफेसर के घर पे मिले हुए थे ना, और कैसे विवाह कैसे शादी किए, तो भैया जब उनके पिता ने परमिशन दे दिए हुए थे तब जो है उन्होंने शादी किया हुआ था। अगला, अगला प्रश्न इसी में पूछे हुए हैं, who played an important role, कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाया इन दियर मैरिज, मीन्स उनकी शादी में, उनकी शादी में कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाया, तो भैया उनके जो है पिता, जो सदाऊ के पिता थे, वे महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे ना। काहे को महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे, क्योंकि जो है सदाऊ को ये बात पता थी अगर हाना जापानी नहीं होती तो उसके पिता जो है किसी भी कीमत पर शादी के लिए राजी नहीं होते, तो इसलिए महत्वपूर्ण भूमिका भैया कौन निभाया, सदाऊ के पिता ने निभाया। एंड how और कैसे निभाया, भैया अब भाई उसका उत्तर आपको बताए हुए हैं कि अगर वह प्योर नहीं रही होती, प्योर जापानी नहीं रही होती, तो डॉक्टर सदाऊ के पिता किसी भी कीमत पर मानने वाले नहीं थे, उसको अपना बहू स्वीकार नहीं करते। ठीक है, तो वही बात इसको जो सारी चीजें आपको हिंदी में बतिया बताए ना, अब उन्हीं सारी चीजों को इंग्लिश में देखिए हमने लिखे हुए हैं। कैसे लिखे हुए हैं एक एक करके आप समझिए। पहला प्रश्न इसमें जो पूछे हुए थे, who was doctor Sadao, doctor Sadao कौन थे, उसका उत्तर देख लीजिए। Sadao was a Japanese surgeon, Sadao एक जापानी सर्जन थे एंड साइंटिस्ट और वैज्ञानिक थे। मीन्स सदाऊ एक जापानी सर्जन और वैज्ञानिक थे। ये पहला प्रश्न का उत्तर हो गया। दूसरा प्रश्न क्या पूछे हुए हैं, how did he meet Hana and marry to her, means वे हाना से कैसे मिले और जो शादी कैसे किए। इसका उत्तर देखिए, ही मेट हाना, वे हाना से मिले, इन अमेरिका मीन्स अमेरिका में मिले, एट अ प्रोफेसर्स हाउस, एक प्रोफेसर के घर पर, वे हाना से एक प्रोफेसर के घर पर मिले। बट सदाऊ हैड वेटेड, लेकिन सदाऊ ने इंतजार किया, to fall in love with her, means उसके प्रेम में पड़ने का, मीन्स सदाऊ ने उसके प्रेम में पड़ने का इंतजार किए, अंटिल तब तक इंतजार किए, he was sure, जब तक वे निश्चित नहीं हो गए, she was a Japanese, की वह एक जापानी है। जब तक सदाऊ इस बात का निश्चित नहीं हो गए कि वह एक जापानी है, तब तक उसके प्रेम में पड़ने का इंतजार किए। मतलब अपने प्रेम को उन्होंने जो है जाकर के जो है हाना के सामने नहीं बताया कि हम तुमको बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत प्रेम करते हैं। ठीक है, पहले उनके बारे में इंफॉर्मेशन जो है गैदर किया कि भैया ये जो है जापानी है कि नहीं है।
आजकल के लड़का लोग क्या करते हैं, तुरंत ही लड़की देखे, चाहे जौनी जा-, जाति कास्ट है कुछ हो, तुरंत ही जा करके बोल देते हैं I love you, तुम हमारी जान हो, तुम हमारी बाबू सोना मोना जादू टोना हो। तो भैया आजकल के लड़का की बात नहीं है, ये डॉक्टर सदाओ उस समय समझ जाना कि कैसा फैसला कैसा लोग हुआ करते थे। ठीक है, आगे चलते हैं, ये आपका हो गया। आगे देखिए जो है कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाया हुआ था। अगला प्रश्न है who played an important role in their marriage, उनके शादी में कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। अब इसका उत्तर देखिए, डॉक्टर सदाऊ's फादर, डॉक्टर सदाऊ के पिता प्लेड एन इंपॉर्टेंट रोल, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाए इन दियर मैरिज मीन्स उनके विवाह में। मीन्स डॉक्टर सदाऊ के पिता उनके विवाह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए, काहे को, because क्योंकि his father would never have received her, कि उनके पिता उसे कभी स्वीकार नहीं करते, मीन्स हाना को कभी स्वीकार नहीं कर-, करते, unless she had been pure in her race, जब तक वह शुद्ध जापानी नहीं होती तब तक उसके पिता क्योंकि स्वीकार नहीं करते, इसलिए जो है डॉक्टर सदाऊ के पिता ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो ई भैया आपका इस प्रश्न का उत्तर हो गया। आगे देखिए आगे क्या लिखे हुए हैं, doctor Sadao and Hana finished their work, doctor Sadao और हाना ने अपने काम को पूरा कर लिया। एट स्कूल मीन्स स्कूल का, मीन्स डॉक्टर सदाऊ और हाना ने अपने स्कूल के कार्य को पूरा किया। And had come home to Japan, और अपने घर जापान आ गए। And when his father had seen her, और जब उनके पिता ने उसको देखा, मीन्स हाना को देखा, the marriage had been arranged, शादी की व्यवस्था किया गया in the old Japanese ways, means पुरानी जापानी तरीके से। तब जो है पुरानी जापानी तरीके से शादी का मैनेज किया गया, मीन्स अरेंज किया गया, व्यवस्था किया गया। तो भैया ये हो गया। आगे देखिए, doctor Sadao and Hana were perfectly happy, और जो है डॉक्टर सदाऊ और हाना पूरी तरह से पूर्ण रूपेण हैप्पी मीन्स प्रसन्न थे। तो भैया ये हो गया आपका पहले Long Answer Type Question का एकदम सीधे सटीक उत्तर हो गया। इससे सटीक कोई उत्तर ही नहीं हो सकता भैया, जितना सटीक हो सकता था उतना सटीक हमने बना दिए हुए हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग दूसरे प्रश्न पर बढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए, Sadao was a Japanese surgeon and scientist. He met Hana in America at a professor's house, but Sadao had waited to fall in love with her until he was sure she was a Japanese. Doctor Sadao's father played an important role in their marriage because his father would never have received her unless she had been pure in her race. आगे है doctor Sadao and Hana finished their, finished their work at school and had come home to Japan, and when his father had seen her the marriage had been arranged in the old Japanese ways. Doctor Sadao and Hana were perfectly happy. तो भैया ये पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ, देखते हैं दूसरा प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए आपके सामने जो है दूसरा प्रश्न आ गया है। दूसरा प्रश्न समझिए क्या दिए हुए हैं।
How did doctor Sadao save, कैसे डॉक्टर सदाऊ ने बचाया the life of the American war prisoner, means उस अमेरिकन युद्धबंदी के जीवन को, मीन्स उस अमेरिकन युद्धबंदी के जीवन को डॉक्टर सदाऊ ने कैसे बचाया। तो भैया डॉक्टर सदाऊ ने कैसे बचाया हुआ था, ऑपरेशन करके बचाया हुआ था ना, तो उसी चीज को हम लिख देंगे कि भैया डॉक्टर सदाऊ ने ऑपरेशन किया हुआ था तब उसकी जनिया बची थी। ठीक है, अगला प्रश्न इसमें देखिए क्या पूछे हुए हैं, how did his, his wife Hana help him in that act, means उस कार्य में, इन that act means उस कार्य में, उस कार्य में हाना ने, उनकी वाइफ हाना ने कैसे मदद किया। तो भैया हाना कैसे मदद की हुई थी, उसको नहलाई थी, उस जो है पेशेंट, उस जो है अमेरिकन वारा प्रिजनर को वह नहलाई थी, एन-, एनेस्थीसिया दी थी, मीन्स बेहोशी की, बेहोशी की दवा दी थी और जो है तौलियां लाई हुई थी उसके लिए। तो इन सारी चीज़ों से जो है हाना ने डॉक्टर सदाऊ की मदद की हुई थी ना, तो उसी चीज़ को हम इस प्रश्न के उत्तर में लिख देंगे। आगे देखिए, and what was the reaction, और क्या प्रतिक्रिया थी ऑफ the servants means नौकरों की, और नौकरों की क्या प्रतिक्रिया थी। तो भैया नौकर तुरंत कुल कहने लगे थे अगर जो है ई रहेगा तो हम लोग छोड़ करके काम वाम छोड़ करके चले जाएंगे, कुल नौकरी को जो है क्रोधित हो गए थे। एंड आगे एंड वाई, और क्यों क्रोधित हो गए थे, क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि किसी पचड़े में फंसना, वह भयभीत हो गए थे कि हम लोग भी कहीं फंस न जाएं, तो इसलिए जो है नौकर ने ऐसी एक्टिविटी किया हुआ था। आगे है एक्सप्लेन मीन्स व्याख्या करिए, मतलब जितनी बतिया अभी तक हमने आपको हिंदिया में बताया है अब उसी को आपको इंग्लिश में लिखना है। अब जो है चलते हैं हम लोग देखते हैं इंग्लिश में कैसे लिखे हुए हैं। अब भैया देखिए जो पहला प्रश्न पूछे हुए हैं, पहला प्रश्न क्या पूछे हुए हैं, डॉक्टर सदाऊ ने अमेरिकी युद्धबंदी का जीवन कैसे बचाया, इसका उत्तर देखिए। Doctor Sadao helped means doctor Sadao ने मदद किया एंड ऑफर्ड ट्रीटमेंट और जो है इलाज किया to the American war of prisoner, उस अमेरिकन युद्धबंदी का। मीन्स डॉक्टर सदाऊ ने मदद किया और उस जो है अमेरिकन युद्धबंदी का क्या किया, उन्होंने इलाज किया। आगे है ही मेड एन ऑपरेशन, उसने जो है डॉक्टर सदाऊ ने एक ऑपरेशन किया to save his life means उसके जीवन को बचाने के लिए, उसके जीवन के बचा, जीवन को बचाने के लिए डॉक्टर सदाऊ ने एक ऑपरेशन किया। This was ऐसा इसलिए because he was a doctor, क्योंकि वह एक डॉक्टर थे, एंड हैड टेकन ओथ, और उन्होंने शपथ ले लिया था फॉर सेविंग लाइफ मीन्स जीवन को बचाने का, क्योंकि उन्होंने एक डॉक्टर थे और ड-, जो है डॉक्टर का धर्म होता है, डॉक्टर ने शपथ लिया हुआ था, मीन्स डॉक्टर सदाऊ ने शपथ लिया था जीवन को बचाने के लिए, तो इसलिए उन्होंने उस अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वार के जीवन को बचाया। डॉक्टर आगे देखिए, doctor Sadao in the end of the story, doctor Sadao कहानी के अंत में सेव्ड अगेन his life, उसके जीवन को पुनः बचाते हैं। कैसे? By giving him a boat, उसे एक नाव दे करके, राशन कुछ खाने की सामग्री दे करके, जापानीज क्लोथ्स कुछ जापानी कपड़े को दे करके, and even a torch light, और यहाँ तक कि एक टार्च लाइट दे करके पुनः उन्होंने जो है कहानी के अंत में उसका जीवन बचाए हुए थे। तो भैया जो है जीवन बचाए थे ना, तभी तो भाग करके निकल गया कोरियन बोर्ड से जो है, नहीं तो कैसे निकल पाता। ठीक है, ये आपका उत्तर हो गया। अब आगे जो है अगला प्रश्न, ये तो पहले प्रश्न का उत्तर हो गया कि डॉक्टर सदाऊ ने इसकी जान कैसे बचाया। अब अगला प्रश्न पूछे हुए हैं, कि how did his wife Hana help him in that act, उस कार्य में हाना ने किस तरह से मदद किया, उसका उत्तर देखिए। फर्स्ट हाना वाश्ड मीन्स पहले तो हाना ने नहलाया the wounded man's face means उस जो है घायल व्यक्ति के चेहरे को धोया, मीन्स पहले तो जो है हाना ने उस घायल व्यक्ति के चेहरे को धोया एंड बॉडी और शरीर को धोया विथ हॉट वाटर मीन्स गर्म पानी से till it was quite clean, जब तक यह पूरा साफ नहीं हो गया, जब तक उसका चेहरा पूरी तरह से साफ नहीं हो गया, उसका शरीर नहीं साफ हो गया, तब तक हाना ने गर्म पानी से उसे क्या किया, नहलाया या धुलाया। आगे है देन सी असिस्ट, उसके बाद उसने मदद किया, सहायता किया, असिस्ट में सहायता करना डॉक्टर सदाऊ, डॉक्टर सदाऊ का during the operation means operation के दौरान even though she had never witnessed an operation before, यहाँ तक कि उसने कभी जो है ऑपरेशन को देखा नहीं था, तब भी जो है डॉक्टर सदाऊ की इसने मदद किया। शी ब्रिंग्स दी टॉवल्स, उसने तौलियों को लाया and though she is not comfortable, यद्यपि कि वह जो है कंफर्टेबल नहीं थी at the sight of the bleeding wound means निकलते हुए खून के घाव, मीन्स घाव में से निकलते हुए खून के दृश्य से वह यद्यपि कंफर्टेबल नहीं थी। शी गिव्स, फिर भी जो है शी गिव्स वह देती है anaesthesia to the patient means रोगी को बेहोशी की दवा फिर भी वह देती है। तो भैया ये हो गया आपका इस प्रश्न का उत्तर की डॉक्टर जो है हाना ने किस प्रकार से मदद किया। अब अगला जो प्रश्न इसमें पूछे हुए हैं, अगला प्रश्न क्या है भैया आपका, इसमें देखो आपका क्या दिए हुए हैं, what was the reaction of the servants and why, means नौकरों का क्या रिएक्शन, क्या प्रतिक्रिया होती है और क्यों होती है। अब इसका उत्तर देखिए, the servants did not like the idea of means नौकर पसंद नहीं करते इस विचार को, गिविंग शेल्टर मीन्स शरण देने का, टू एन एनिमी मीन्स एक दुश्मन का, इन दी हाउस मीन्स घर में, घर में एक दुश्मन के जो है दुश्मन को शरण देने के विचार को नौकर बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं, वाई जो पूछा था उसका उत्तर देखिए, because क्योंकि दे वर फ्राइटेंड, वे भयभीत हो गए थे, एंड पजल्ड और जो है हैरान हो गए थे, वे भयभीत और हैरान थे, आश्चर्यचकित थे, भयभीत थे, इसलिए जो है वे जो है, आ, वे इस विचार को जो है किसी इनमी को जो है अपने घर में शरण देने के विचार को पसंद नहीं किए। तो भैया ये हो गया आपका दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। जितना पूछा गया था हमने उतना सीधे सटीक उत्तर आपको लिखा दिए हैं। एक बार फिर से बता देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग आज की क्लास की समाप्ति करेंगे। फिर से एक बार देख लीजिए, doctor Sadao helped and offered treatment to the American war of prisoner. He made an operation to save his life. This was because he was a doctor and had taken oath for saving lives. Doctor Sadao in the end of the story saved again his life by giving him a boat, rations, Japanese clothes, clothes and even a torchlight. First, Hana washed the wounded man's face and body with hot water till it was quite clean. Then she assists, assists Doctor Sadao during the operation even though she had never witnessed an operation before.
She brings the towels and though she is not comfortable at the sight of the bleeding wound, she gives anesthesia to the patient. The servants did not like the idea of giving shelter to an enemy in the house because they were frightened and puzzled. तो भैया ये हो गया आपका दूसरे प्रश्न का उत्तर हो गया। तो आज की क्लास की समाप्ति अब यहीं पर करेंगे। दो प्रश्न और बचा है, उसका उत्तर आपको पेड क्लास के ग्रुप में मिल जाएगा। पेड क्लास में एडमिशन कैसे लें, एक बार पूरा प्रोसेस देख लीजिए। पेड क्लास में क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी एक बार यहाँ पर देख लीजिए। पेड क्लास में आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, मींस फर्स्ट पेपर प्लस जो है ग्रामर पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा। आपको क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, डाउट्स क्लासेस आपकी चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, मीन्स आपकी बोर्ड परीक्षा में किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आएगा उसका आपको मॉडल पेपर के रूप में पहले से ही प्रैक्टिस करा दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात, इस बार आपको पेड क्लास के ग्रुप में रिविजन सीरीज देखने को मिलेगी। ये वो रिविजन सीरीज है जिससे हमने पिछले सत्र में हंड्रेड परसेंट पेपर को मैच कराए हुए थे। और इस पेड क्लास का टारगेट कितना है, आपको इंग्लिश में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना। और फीस प्यार बच्चे केवल चार सौ निन्यानवे रुपये है, ये पूरे सेशन के लिए है जब तक आपकी बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती है। और आप फीस पेमेंट कैसे करेंगे, आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं। या फिर आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट को व्हाट्सअप कर देने हैं। व्हाट्सअप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको चौबीस घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। बाकी बच्चे अगर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत पेमेंट के रिगार्डिंग आ रही है तो आप इसी नंबर पे चौबीसों घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो प्यारे ये पूरा प्रोसेस हो गया, एडमिशन प्रोसेस हो गया। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो अब जो हम लोग सेशन की समाप्ति ही करते हैं। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करते हैं। खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। तो इसलिए प्यारे बच्चे अभी आप मेहनत करो, आपके सामने पूरी उम्र बची हुई है मेहनत करने के लिए। अभी तो चार छह दस साल एकदम जी तोड़ करके मेहनत करिए, जिससे जो है आपकी जो मंजिल, जब आपने जो ठहराव जो है बनाया हुआ है, अपने जीवन का जो लक्ष्य बनाया हुआ है, उस लक्ष्य की जितना जल्दी से जल्दी प्राप्ति हो सके वो तभी हो सकेगी जब आप जो है एकदम बेहतरीन ढंग से मेहनत करोगे। तो यही आपसे उम्मीद करते हैं कि आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं होगी और इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।